दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रमेश सिंह और आप देख रहे हैं गेट चैनल। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने जा रहा हूं अनबैलेंस वर्सेस बैलेंस जो आपका ऑडियो केबल्स होता है उसके बारे में, ऑडियो सिग्नल्स के बारे में भी हम बात करेंगे। इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा कि टी एस सॉकेट क्या होता है, टी आर एस सॉकेट क्या होता है, जो आपके यहाँ पे आप देख सकते हैं केबल्स जो रहते हैं, टी आर एस टी एस जो केबल्स रहते हैं, डिस्टॉर्शन क्यों आता है, हमिंग क्यों आता है, ये सारे जो कन्फ्यूजन रहता है ना कि सर बैलेंस यूज़ करना चाहिए, अनबैलेंस यूज़ करना चाहिए, किस चीज़ में क्या यूज़ करना चाहिए, उस चीज़ में आपको पूरा डिटेल बताऊंगा और आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर करूंगा कि आखिर ये होता क्या है, अनबैलेंस और बैलेंस क्या होता है, आपको पूरा जानकारी दूंगा। चैनल में नए हैं तो चैनल जरूर SUBSCRIBE कर दीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कर देना अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं अनबैलेंस केबल के बारे में। देखिए अनबैलेंस केबल में क्या होता है कि इसमें सिर्फ दो वायर होती है। दो वायर का मतलब एक होता है सिग्नल, दूसरा होता है ग्राउंड। जैसे कि अगर आप देखेंगे जो सॉकेट्स होते हैं टिप एंड स्लीव, जिसको टी एस सॉकेट बोलते हैं, जो आपका फ़ोन जैक सॉकेट होता है, उसमें एक टिप होता है, दूसरा स्लीव होता है। टिप में आपका जो सिग्नल रहता है वो आएगा और जो स्लीव रहता है उसमें आपका जो ग्राउंड वायर है, ठीक है। आप दोनों का मतलब आपको समझाता हूँ क्या होता है। देखिए जब सिग्नल वायर जो रहता है वो आपको ऑडियो सिग्नल को पास करता है, मतलब जो रिसीवर से आपका, मतलब सेंडर से रिसीवर तक के आपका जो ऑडियो सिग्नल है उसको पास करता है। जबकि जो आपका सराउंडिंग वायर रहता है वो क्या करता है, शील्ड प्रोवाइड करता है। शील्ड प्रोवाइड का मतलब जो आपका जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते हैं, मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे आपका एम्पलीफायर हो गया या फिर कोई और चीज़ हो गया, या फिर रेडियो इंटरफेरेंस हो जिसको आर एफ इंटरफेरेंस बोलते हैं, है ना, वो सब चीज़ जब इंटरफेयर करते हैं आपके सिग्नल में तो उसमें डिस्टॉर्शन आता है। तो उन सबको बचाने के लिए वो क्या करता है, शील्ड प्रोवाइड करता है ताकि इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं आए, ठीक है। ये चीज़ हो गया क्लियर। उसके बाद क्या होता है, अनबैलेंस्ड जो केबल रहता है उसको तब बोला जाता है, केबल को अनबैलेंस तब बोला जाता है जब वो एक इक्विपमेंट, जैसे कि आपका एम्पलीफायर हो गया, उससे ऑडियो सिग्नल लेता है और डायरेक्ट बिना किसी मैनिपुलेशन के दूसरे किसी मिक्सर को दे देता है, ठीक है। मतलब आपका सिंपल सिग्नल लिया और डायरेक्ट भेज दिया बिना किसी मैनिपुलेशन के, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जिसके कारण क्या होता है कि भले आपका जो कनेक्शन है वो सिंपल हो जाता है, बट आपका जो ऑडियो होता है उसमें काफ़ी सारे इंटरफेरेंस आ जाते हैं, जिसके कारण से जो आपका सिग्नल रहता है डिस्टॉर्ट हो जाता है, मतलब उसमें काफ़ी सारे नॉइज़ क्रिएट हो जाता है, जिसमें हमिंग आ जाता है और काफ़ी चीज़ हो जाती है। ये सब अनबैलेंस केबल में होता है, ठीक है। अब अनबैलेंस केबल में कुछ कनेक्टर्स जैसे मैं बताने जा रहा हूँ आपको, जैसे कि आपका होता है, एक होता है स्टैंडर्ड टी एस केबल कनेक्टर, मतलब स्टैंडर्ड टी एस केबल कनेक्टर के बारे में अभी थोड़ा देर पहले आपको एग्जांपल दिया था, जिसमें जो टी एस का मतलब होता है टिप एंड स्लीव, ठीक है। इसमें सिर्फ दो टर्मिनल होते हैं, पहला होता है टिप जो सबसे ऊपर में रहता है, जो कि सिग्नल के लिए रहता है, मतलब जो भी आपका ऑडियो सिग्नल रहेगा उसी से आएगा, और बाकी एक होता है स्लीव जिसमें आपका ग्राउंड अटैच रहता है, ठीक है। ये चीज़ हो गया। और ये जो आपका टी एस केबल है, जनरली आप जो गिटार से एम्पलीफायर में जब कनेक्ट करते हैं वो सब चीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जो फ़ोन आपका जैक टू जैक रहता है उसमें भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा होता है आरसीए केबल कनेक्टर। देखिए आरसीए केबल कनेक्टर जो रहता है, जो पुराने समय से चलते आ रहा है, उसमें आपका जो सीडी प्लेयर रहता है या फिर मोबाइल टू भी आरसी आप यूज़ करते हैं, मतलब स्टूडियो टू आरसी केबल भी यूज़ करते हैं, वो सारी चीज़ें आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें जो आपको पुराना जो sound system रहता है उस तरीके से जो आरसी केबल आप यूज़ करते रहे वो आपका अनबैलेंस रहता है, क्योंकि उसमें भी सिर्फ दो टर्मिनल होते हैं, है ना। ये चीज़ हो गया। अब जो अनबैलेंस सिस्टम रहता है उसमें किस में यूज़ होता है, देखिए सबसे पहले इसमें आप लॉन्ग डिस्टेंस में आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। लॉन्ग डिस्टेंस में अगर आप यूज़ करेंगे तो आ, क्योंकि ये इसमें सिर्फ दो ही वायर है तो इसमें काफ़ी सारे इंटरफेरेंस आना आसानी से हो जाएगा, ठीक है। मतलब तीन मीटर के अंदर से ही आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा नॉइज़ क्रिएशन नहीं मिलेगा, ठीक है। तीन से चार मीटर के अंदर ही आप इसको यूज़ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा अगर करेंगे तो धीरे धीरे नॉइज़ आएगा, उसमें फिर हमिंग आना चालू हो जाएगा, ठीक है। इसलिए जब भी हम आ, हम जब ज़्यादा लेंथ का अगर आपका कोई सिस्टम कोई सेटअप होता है, बड़े बड़े ऑडिटोरियम में अगर आप सेटअप किए हैं और बहुत दूर लंबा कनेक्शन करना है तो आप बैलेंस जो आपके केबल्स रहते हैं वो यूज़ करते हैं, उसके बारे में अभी आगे बात करते हैं, ठीक है। ये चीज़ हो गया, आपको मेरे ख्याल से अनबैलेंस समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं बैलेंस केबल के बारे में। इससे पहले जो स्लाइड थी उसमें हमने बात की अनबैलेंस केबल में। अनबैलेंस केबल में क्या होता है, जैसे मैंने बताया था आपको कि दो वायर रहते हैं, एक होता है सिग्नल, दूसरा होता है आपका ग्राउंड वायर। अब बैलेंस की बात की जाए तो बैलेंस में आपको तीन वायर मिलता है, जिसमें से दो सिग्नल वायर होता है, एक ग्राउंड वायर होता है। अब ये काम किस तरीके से होता है वो मैं आपको समझाता हूँ। जो सिग्नल वायर होता है वो आपका आइडेंटिकल सिग्नल्स पास करता है दोनों वायर से, है ना। जैसे कि अगर आपका माइक्रोफोन हो गया तो वो क्या करेगा, दो सिग्नल भेजेगा, दोनों जो सिग्नल रहेंगे वो सेम रहेंगे, दोनों वायर से भेजेगा। और जो सराउंडिंग वायर होता है वो शील्डिंग प्रोवाइड करता है, जैसे कि आपका अनबैलेंस में कर रहा था। अब इसमें डिफरेंस क्या है, अब जो डिफरेंस इसमें ये है कि जो इक्विपमेंट सिग्नल को सेंड करता है और रिसीव करता है वो जो सिग्नल रहेगा उसको कन्वर्ट करके यूजेबल बना देता है। अब यूजेबल कैसे बना देता है वो मैं समझाता हूँ। जब कोई इक्विपमेंट दो सिग्नल सेंड करता है, जैसे कि माइक्रोफोन अगर दोनों वायर से एक एक सिग्नल सेंड कर रहा है तो दो सिग्नल वो सेंड कर रहा है टोटल, तो वो दो सिग्नल को जब सेंड करता है तो वो उसको आउट ऑफ फेस कर देता है। पहले आउट ऑफ फेस और इन फेस का मतलब मैं समझा देता हूँ। देखिए दो होता है जैसे मैंने बताया, एक होता है आउट ऑफ फेस और दूसरा होता है इन फेस। पहले इन फेस का मतलब समझाता हूँ। इन फेस का मतलब ये होता है कि जो दो वेव्स रहेंगी वो आपका जो जो उसका बीच का फेस एंगल रहेगा वो सेम रहेगा, और जबकि जो आउट ऑफ फेस का मतलब ये होता है कि जो आपका फेस एंगल है वो जो, जो मतलब जो दोनों वेव्स का फेस एंगल है वो डिफेयर करता है 180 डिग्री से। अब आउट ऑफ फेस तो हो रहा है बट उसका मतलब वो कर क्या रहा है, आउट ऑफ फेस क्या करता है कि वो किसी एक सिग्नल को इन्वर्टेड बना देता है।
है ना। मतलब जब जैसे आप आउट ऑफ फेस करेंगे तो दो सिग्नल में से कोई एक जो सिग्नल रहेगा इन्वर्टेड कर देगा। इन्वर्टेड का मतलब ये होता है कि वो आपका अपोजिट बना देता है। जैसे आपने दो सिग्नल भेजा, दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव है, तो कोई एक सिग्नल आपका नेगेटिव हो जाएगा। तो एक तो सिग्नल कैसा जाएगा, पॉजिटिव और नेगेटिव के हिसाब से जाएगा। ये होता है आउट ऑफ फेस का मतलब। अब क्या हो रहा है, पॉजिटिव और नेगेटिव के हिसाब से सिग्नल जा रहा है, बट जैसे ये आपका आउट ऑफ फेस हुआ, सिग्नल जा रहा है पॉजिटिव नेगेटिव के हिसाब से, जब रिसीवर में पहुंचेगा तो वो जो रिसीवर रहेगा वो इसको इन फेस में कर देगा, मतलब कन्वर्ट कर देगा दोबारा, और उसके जो ओरिजिनल फॉर्म रहते हैं उसमें ले आएगा। अब ये सब चीज़ करने का फ़ायदा क्या हुआ, देखिए जैसे ये आपका ये आपका जो इन फेस में आ जाता है तो वो क्या करता है, जो भी आप, जब आपका सिग्नल्स आइडेंटिकली मैच हो जाते हैं आपस में, जो ओरिजिनल फॉर्म था उसमें आ जाते हैं, तब ये आपका मिक्सर में सेंड कर देता है। अब होता है इसमें क्या है कि जब सेंडिंग इक्विपमेंट, मतलब जो आपका सेंडर है उसने आउट ऑफ फेस किया, जो भी आपका सिग्नल है उसको आउट ऑफ फेस किया, ठीक है, आउट ऑफ फेस करने के बाद किस तरीके से सिग्नल जा रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव के हिसाब से। अब सेंडर से रिसीवर तक जब वो सिग्नल जाएगा उसके बीच में कोई ना कोई डिस्टॉर्शन आएगा, चाहे वो आर एफ इंटरफेरेंस मतलब जो आपका रेडियो इंटरफेरेंस हो या फिर कुछ और चीज़ हो, कुछ भी तरीके का कुछ ना कुछ डिस्टॉर्शन आएगा, है ना। बट जब रिसीवर में जाता है तो फ्लिप कर देता है। फ्लिप मतलब जो आपका आउट ऑफ जो आउट ऑफ फेस है उसको इन फेस कर देता है, इन फेस से उसको आउट ऑफ फेस कर देता है। अभी डिस्टॉर्शन जो है आपका इन फेस में आ गया है, जो बीच का हिस्सा है, मतलब जब आपका ट्रैवल कर रहा है तो उसमें जो डिस्टॉर्शन आया है वो साथ में लेके जाएगा। जैसे ही रिसीवर में पहुंचेगा तो जो सिग्नल हमने भेजा था उसको वो क्या करेगा, जो आउट ऑफ फेस सिग्नल था उसको इन फेस में कर देगा, है ना। मतलब जो आइडेंटिकल सिग्नल, जो आपका ओरिजिनल जो फॉर्म था सिग्नल का उसमें ला देगा, इन फेस कर दिया। बट जो डिस्टॉर्शन भी उसके साथ कलेक्ट होके आ रही थी उसको क्या कर देगा, वो आउट ऑफ फेस कर देगा। मतलब आउट ऑफ फेस कर देगा का मतलब कि वो आपस में कैंसिल हो जाएंगे, है ना। जो भी डिस्टॉर्शन, जो नॉइज़ था जिसके कारण से आपका जो आ, आ, आ रहा था वो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि आपका जो क्वालिटी रहता है साउंड का वो बरकरार रहता है, जो भी डिस्टॉर्शन रहती है कैंसिल हो जाती है, नॉइज़ उसमें नहीं आता है। इसलिए हम ज़्यादातर जो सेटअप रहते हैं उसमें बैलेंस केबल यूज़ करते हैं, ठीक है। अब मैं कुछ एग्जांपल समझाता हूँ, एग्जांपल दे रहा हूँ कौन-कौन से बैलेंस केबल होते हैं। दो एग्जांपल दे रहा हूँ मैं आपको। एक होता है आपका टी आर एस, जिसमें आपका टिप रिंग स्लीव रहता है, जो कि आपका नॉर्मली हेडफोन जैक जो रहते हैं उसमें आपका यूज़ होता है। और दू-, दूसरा होता है आपका एक्सएलआर, जो कि जनरली आप माइक्रोफोन में देख सकते हैं। एक्सएलआर केबल्स होते हैं, एक्सएलआर टू जैक होता है, आ, वो आप, आपका जो रहता है आपका एक्सएलआर केबल्स होते हैं, तो वो भी आपका बैलेंस केबल में आ जाते हैं। अब बैलेंस केबल को यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि देखिए इसमें जो सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो रहता है वो काफ़ी अच्छा रहता है। दूसरा चीज़ लोअर इम्पीडेंस सिग्नल रहता है, जिसके कारण से आपका जो ऑडियो है काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाता है। ठीक है, ये चीज़ था। दोस्तों लास्ट में रिवाइज़ कर लेते हैं अनबैलेंस और जो बैलेंस रहता है उसमें क्या क्या डिफरेंस है वो आपको बता देता हूँ। पहला है जो आपका अनबैलेंस में बात किया जाए तो उसमें सिर्फ दो वायर रहता है, इसमें से एक सिग्नल रहता है और दूसरा ग्राउंड वायर रहता है। बैलेंस की बात की जाए तो इसमें तीन वायर रहता है, जिसमें से दो सिग्नल रहता है और एक ग्राउंड वायर रहता है। दूसरा पॉइंट ये है कि अनबैलेंस में जो आपका डिस्टेंस रहता है कोई भी सेटअप करने का जो वायर यूज़ करते हैं, अनबैलेंस केबल लेस डिस्टेंस, जहाँ पे कम डिस्टेंस जब यूज़ होता है उस सेटअप के लिए अनबैलेंस केबल यूज़ किया जाता है। जबकि जो बैलेंस रहता है लंबे कोई जो जहाँ पे दूर दूर तक आपको वायर बिछाना है, जो आपके केबल से आपको लगाने हैं, तो वहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस जो आपके सेटअप रहेंगे वहाँ पे आपके बैलेंस केबल यूज़ होते हैं। अब जो आपका तीसरा पॉइंट है वो इसमें जो अनबैलेंस जो आपका केबल रहता है उसमें नॉइज़ जो होने का मतलब हमिंग आने का चांसेस, जो नॉइज़ आने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहता है, जबकि बैलेंस में बहुत कम रहता है। और यही चीज़ है जो चौथा पॉइंट इसमें यह है अनबैलेंस में कि जो इसके मैं केबल के एग्जांपल बता रहा हूँ, एक होता है टीएस जो आपका फ़ोन जैक रहता है, दूसरा आरसी केबल्स होते हैं। बैलेंस में जो केबल्स है वो आपका एक टीआरएस है, टिप रिंग स्लीव जो आपका केबल कनेक्टर रहते हैं वो है, और दूसरा आपका एक्सएलआर है। ठीक है, अनबैलेंस में अब वायरिंग जो रहता है सिंपल रहता है, जबकि बैलेंस में जो वायरिंग रहता है कॉम्प्लेक्स रहता है। और अनबैलेंस में आपको जो इसका कॉस्ट पड़ता है केबल का वो थोड़ा सस्ता रहता है कंपेयर करेंगे बैलेंस से तो, तो बैलेंस में थोड़ा ज़्यादा रहता है कॉस्ट। ठीक है दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को SUBSCRIBE करना, वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।